सभी को नमस्कार। पाश्चात्य विद्वानों की ऐसी धारणा रही है कि भारत में सौंदर्य शास्त्र जैसे विषय का विकास नहीं हुआ। मैक्स मूलर ने सबसे पहले इस प्रकार की कुछ बात कही थी और हिस्ट्री ऑफ वर्ल्ड एस्थेटिक्स के संपादक बोसांके ने भी मैक्स मूलर की बात को दोहराया। उनके स्वर में स्वर मिलाते हुए संस्कृत काव्यशास्त्र पर जिन विद्वानों ने पुस्तकें लिखी आरंभ में, बीसवीं शताब्दी के आरंभिक दशकों में, महामहोपाध्याय पी वी काणे और एस के दे जैसे विश्व विश्रुत विद्वानों ने, उन्होंने भी लगभग इस बात को दोहराया कि एस्थेटिक्स का विकास संस्कृत की परंपरा में, शास्त्र परंपरा में नहीं हुआ है। हिंदी के तेजस्वी आचार्य नंद दुलारे नंद दुलारे वाजपेयी ने बोसांकी बोसांके की इस धारणा का प्रबल प्रतिवाद किया। यह सत्य है कि अलग से एस्थेटिक्स के लिए सौंदर्य शास्त्र ऐसा शब्द संस्कृत की शास्त्र परंपरा में नहीं है। यह आधुनिक काल में एस्थेटिक्स के अनुवाद के रूप में हमारी भाषाओं में, हिंदी में, अन्य भाषाओं में व्यवहृत होने लगा है और फिर संस्कृत में भी इसको स्वीकार कर लिया गया है। पर शब्द न होने से वह शास्त्र नहीं है, ऐसा नहीं कहा जा सकता है। संज्ञा के अभाव में संज्ञी को अनुपस्थित नहीं माना जा सकता है। शब्द तो इसलिए इसलिए नहीं है अलग से कि जो हम में रमा हुआ है और हमसे अभिन्न है, हम में ही है और हम उसमें हैं, उसके लिए अलग से संज्ञाकरण की आवश्यकता हमें कई बार नहीं होती। यदि हमसे भिन्न है तो उसे हम नाम देना चाहते हैं। हमसे जिसकी अलग से पहचान नहीं है तो उसे हम अलग नाम नहीं देते। जिस भाषा की शास्त्र परंपराएँ अनेक सहस्त्र वर्षों तक विकसित होती रही हों तथा अपनी बहुलता, विविधता और प्रसार में अनुपम हो, उसमें सौंदर्य शास्त्र नाम से अलग से कोई प्रस्थान न मिलने का एक कारण तो यही है कि भारतीय जीवन बोध में, शास्त्र परंपरा में सौंदर्य शास्त्र इतनी गहराई से विदा हुआ है कि उसे हमने अपने से अलग करके नाम देने की आवश्यकता नहीं समझी। वैदिक कवि तो इस संसार को कविता मानते हैं, ईश्वर की कविता है, ईश्वर सुंदर है, संसार सुंदर है, तो सौंदर्य शास्त्र तो रमा हुआ है।
शब्द नहीं है क्योंकि जितने शास्त्र हैं उन सभी में कहीं न कहीं सौंदर्य समाया हुआ है। अलंकार शास्त्र या काव्य शास्त्र, संगीत शास्त्र, काम शास्त्र, शैव दर्शन, शाक्त दर्शन, वैष्णव आगम, शैवागम, शाक्तागम, इस सब, इन सब में सौंदर्य शास्त्र को लेकर बहुत विशद, विस्तृत, सूक्ष्म विवेचन मिलता है। और सौंदर्य के जितने पर्याय हैं संस्कृत में, उतने अधिक कदाचित दूसरी भाषाओं में, अंग्रेज़ी आदि भाषाओं में नहीं प्राप्त होते हैं। यदि प्राप्त होते भी हैं तो उनमें वह मनोवैज्ञानिक और दार्शनिक चेतना नहीं है जो सौंदर्य शास्त्र विषयक संस्कृत शास्त्रों की शब्दावली में है। सुंदर शब्द इतना अधिक नहीं आता, सौंदर्य शब्द इतना अधिक नहीं आता, पर रमणीयता, रद्यता, चारुता, इन शब्दों का प्रयोग काव्यशास्त्र में जब होता है तो उनके अपने विशिष्ट अभिप्राय हो जाते हैं। इतने विशिष्ट अभिप्रायों के साथ में अन्य भाषाओं के शब्द जो सौंदर्य के पर्याय हैं वो नहीं आते। चार्म है, डिलिकेसी है, एलिगेंस है, अल्यूरिंग है, ग्रेस है, गुड लुक हुआ, हैंडसमनेस है, लवलीनेस है, क्यूटनेस है, एक्सक्विजिटनेस है, अट्रैक्शन है, ग्लैमर है। इस तरह के बहुत सारे शब्द अंग्रेज़ी में है, पर लगता है जैसे ये सब बोलचाल के रोज़मर्रा की दुनिया के शब्द हैं। जब हम रमणीयता कहते हैं, चारुता कहते हैं, तो तुरंत हमारे सामने एक दार्शनिक जो आधार भित्ति है, जो आनंदवर्धन ने बनाई है इन शब्दों के पीछे, वो खुल जाती है यदि हमने काव्यशास्त्र पढ़ा है तो। ये जो शोभा, चारुता, रुचिरता, कमनीयता, रद्यता, रूप, प्रतिरूप, मनोहारिता, लावण्य, लालित्य, बहुत सारे जो शब्द हैं, उनमें जो अभिप्राय छिपे हुए हैं सौंदर्य शास्त्रीय दृष्टि से, दार्शनिक और मनोवैज्ञानिक, वो बहुत कितनी सुदृढ़ भित्ति है सौंदर्य शास्त्र की संस्कृत परंपरा में, भारतीय परंपरा में, इसको हम उससे जान सकते हैं। इसी परंपरा में अभिनवगुप्त आते हैं, जो कि भारतीय शास्त्र परंपरा के एक मौलिक व्याख्याकार हैं और भारतीय दर्शन के विविध पक्षों पर गहन विमर्श किया है उन्होंने, तो सौंदर्य शास्त्र पर तो विमर्श उसके साथ उनका उसके प्रसंग से हुआ ही है। और इस प्रकार से विशिष्ट है जो सौंदर्य शास्त्र अभिनवगुप्त बनाते हैं, उसको इससे भी हम जान सकते हैं कि प्रायः प्रश्न उठाया जाता है कि सौंदर्य वस्तु में है कि चेतना में है। इस तरह का कोई प्रश्न हमारी परंपरा में पहले नहीं उठाया जाता था। ये तो पश्चिम ने जो सौंदर्य शास्त्र हमें दिया और हमने शब्द उसके भी अनुसार सौंदर्य शास्त्र ले लिया एस्थेटिक्स के लिए, इस तरह के प्रश्न पर हमारे यहाँ विचार नहीं किया गया।
भारतीय सौंदर्य शास्त्र में यह प्रश्न ही अनुत्थानोपहत या उठने के पहले ही मरा हुआ समझना चाहिए, क्योंकि सब कुछ यदि सुंदर है तो विषय में है कि विषयी में है, ये हम क्यों प्रश्न उठाएँगे? वो तो सर्वत्र ही है, उसमें भी है और इसमें भी है। यही दृष्टि बनेगी जो वैदिक विश्वबोध में बनती है, जो शैव दर्शन में बनती है और जो अभिनवगुप्त के काव्यशास्त्र में, काव्य चिंतन में और सौंदर्य चिंतन में बनती है। तो अभिनवगुप्त सौंदर्य के तीनों पक्षों पर विचार करते हैं। तीनों पक्षों पर भारतीय सौंदर्य शास्त्र में विचार होता है। सर्जना व्यापार विषयक पक्ष, कवि व्यापार विषयक पक्ष पक्ष, कलाकार की जो रचना प्रक्रिया है उसका पक्ष है। दूसरा संरचना पक्ष है जो स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट है, कला की जो संरचना है, कविता की संरचना। और तीसरा अनुभव पक्ष है जो ग्रहीता का, भोक्ता का, जो रिसीविंग एंड पर है उसका पक्ष है। तीनों ही पक्षों की दृष्टि से सौंदर्य तीनों पक्षों में किस प्रकार से समाया हुआ है, इस पर विचार किया जाता है। कला के सर्जक को प्रजापति से उपमित किया जाता है और शिव सुंदर हैं, वे जगत की सृष्टि करते हैं। उसी तरह से कवि सौंदर्य की सृष्टि करता है तो उसके सर्जना व्यापार में सौंदर्य आता है। सब शक्ति संवलित होकर प्रकाश और विमर्श की भूमिका में जगत की सृष्टि शिव करते हैं। उसी प्रकार कवि भी शिवमय होकर काव्य की सृष्टि करता है। कवि के भीतर सौंदर्य है, उसकी चेतना में सौंदर्य है, उसकी चेतना सौंदर्य सृष्टि के लिए व्यापारित होती है। परमेश्वर की सृष्टि के कण कण में सौंदर्य व्यक्त होता है। परमेश्वर की भूमिका पर आरूढ़ होकर कवि सर्जना में प्रवृत्त होता है तो उसकी रचना में भी सौंदर्य अनुस्यूत होता है। तो संरचना में भी सौंदर्य आता है, रचना व्यापार में सौंदर्य आता है और जो भावक जो उसका भोग लगाते हैं, भावन करते हैं, वे भी सौंदर्य दृष्टि से, सौंदर्य सृष्टि से वो तप्रोत हो जाते हैं, उसमें सराबोर होते हैं, निमज्जित होते हैं। अभिनवगुप्त भट्टनायक के इस वाक्य को उद्धृत करते हैं, नायकस्य कवेः श्रोतु समानोनुभवस्ततः। नायक जो कविता की वस्तु में नायक पात्र आदि हैं, कैरेक्टर्स हैं, और कवि जो उनका सृष्टा है, और जो श्रोता जो भावक है, हृदय है, इन तीनों में वही एक अनुभव एक साथ तीनों को सराबोर करता है, तीनों को परिव्याप्त करता है। यह अभिनवगुप्त आदि आचार्य मानते हैं। इसलिए सौंदर्यानुभूति तीनों के अनुभव में पिरोई हुई होती है। अभिनवगुप्त ने कवि प्रतिभा और काव्य सर्जना प्रक्रिया पर विचार करते हुए कहा है कि काव्य का कारण कवि प्रतिभा है और इस प्रतिभा की विशेषता है रसावेश से विशद सौंदर्य का निर्माण करने की क्षमता। तस्या विशेषो रसावेश वेशद्य सौंदर्य निर्माण क्षमत्वम, यह उन्होंने कहा है।
अभिनवगुप्त की जो अपनी जीवन यात्रा है, उसमें उन्होंने स्वयं अपार सौंदर्य का साक्षात्कार किया। एक तो बचपन से उन्होंने कश्मीर की धरती का सौंदर्य देखा, जिसका विस्तार से वर्णन उन्होंने अपनी पूरी राम कहानी में किया है, उसकी मैंने अन्यत्र चर्चा की है। अभिनवगुप्त की जीवनी पर जो मेरा लेख भी प्रकाशित है और अभिनवगुप्त पर जो मैंने यूट्यूब के इसी चैनल पर अनेक व्याख्यान दिए हैं, उनमें कश्मीर के बारे में क्या क्या वे कहते हैं, यहाँ के नारंगी का संतरों का वर्णन करते हैं, यहाँ के अंगूर का वर्णन करते हैं, यहाँ की मदिरा का वर्णन करते हैं, यहाँ की नैसर्गिक छटा का वर्णन करते हैं। प्रवरपुर, जिसको श्रीनगर आजकल कहते हैं, वितस्ता झेलम जो लहराती हुई बहती है उसमें, यह सब उन्हें लुभाता है। तो सौंदर्य के रसिक स्वयं अभिनवगुप्त हैं। दूसरी तरफ़ शास्त्र परंपराओं में रमे हुए हैं। लगभग 25 गुरुओं से उन्होंने अलग अलग शास्त्रों का गहरा अध्ययन किया, संगीत का अध्ययन किया अपने पिता से, नरसिंह गुप्त से, और संगीत शास्त्र में तो उनकी उनकी निपुणता अप्रतिम है। जिस प्रकार से वे नाट्यशास्त्र के संगीत विषयक अध्यायों की व्याख्या करते हैं, जो कि बहुत दुरूह हैं इस समय हमारे लिए, अभिनवगुप्त उनको समझते हैं, ऐसा अभिनव भारती पढ़ते हुए हमको लगता है। वीणा वादन में वे कुशल थे और ध्यान श्लोक जो मधुराज योगी ने अभिनवगुप्त के लिखे हैं, उसमें वीणा के तार छेड़ रहे हैं। ये उनका पेन पिक्चर या शब्द चित्र है उन ध्यान श्लोकों में। सुशील और घन वाद्यों का भी उन्होंने अभ्यास किया है। नाट्यशास्त्र के अंतिम अध्याय पर अपनी अभिनव भारती में वे कहते हैं कि वंशी के रंध्र में फूंक मारने की उपासना मैंने की है। आक्षेप योजन वचस्कर कल्पमेव यद्वंश रंध्र चरणम तदुपास्य सम्यक। वंश के रंध्र चरणों की सम्यक उपासना करके ऐसा कहा है। या नहीं कहा है कि वंशी में फूंक मारने का अभ्यास मैंने किया, उसके रंध्र के चरणों की उपासना मैंने की। संगीत के हर एक वाद्य में देवता बसते हैं तो उसकी उपासना मैं कर, मैं कर चुका हूँ, ऐसा वे कहते हैं। बांसुरी बजाना भी मैंने सीखा, ऐसा नहीं कहते हैं। तो उपासना मैंने की है वंशी के रंध्र के चरणों की, ऐसा कहते हैं। इस तरह से अभिनवगुप्त ने धरती के सौंदर्य को जाना, सराहा, कलाओं की साधना पूजा मान करके की और शैव दर्शन तथा शास्त्र परंपराओं को रमाया अपने भीतर, उन पर असाधारण अधिकार प्राप्त किया। यह उनके एक सौंदर्य शास्त्र के रूप में जो उनकी निर्मिति है, मेकिंग ऑफ अभिनवगुप्त है, उस उसको हम इस रूप में देख सकते हैं। दूसरी तरफ अपार दुख कष्ट से वे गुजरे, अपने स्वजनों की मृत्यु देखी, माता चली गई, अनाथ हो गए बचपन में, किशोर हुए तो पिता छोड़कर चले गए, ये सब वो झेलते रहे और विपदाओं के कीच में अभिनवगुप्त के सौंदर्य के शतदल कमल विकसित होते रहे। उनके लिए शिव भक्ति इस विपत्ति और असमंजस में भरे जीवन को सुंदर और समंजस बना देती है। उनकी चाची थी वत्सलिका, बहुत स्नेह उन पर रखती थी, महिलाओं का बहुत स्नेह उनको मिला।
यौवन में विधवा हो गई थी। अभिनवगुप्त कहते हैं कि भावी का प्रभाव, ये उनका अनुवाद पढ़ रहा हूँ उनके श्लोकों का। भावी का प्रभाव ऐसा होता है कि एक अनर्थ घट जाता है, पर अर्थ की किन्हीं कड़ियों को खींच लाता है। वत्सलिका के भक्ति भाव में जो रोए खड़े हो जाते थे, वे ही उसके आभूषण बन गए। शंकर के आगे वह जो माथा रगड़ती, वही उसकी तिलक रचना होती। वह जो शैवशास्त्र सुनती, वे उसके कर्णफूल हो जाते। वत्सलिका अभागी कहाँ हुई, वह तो बड़ा सौभाग्य पा गई। यह सृष्टि के सौंदर्य को सारे दुखों के बीच में इस तरह से भावित करने की कला अभिनवगुप्त में थी, उसको भी इस रूप में समझाते हैं। सृष्टि में सौंदर्य है, जगत में सौंदर्य है, जीवन में सौंदर्य है। अभिनवगुप्त शिव का संबंध संपूर्ण कला सृष्टि से जोड़ते हुए उन्हें अर्थात शिव को सुंदर कहते हैं। शंकरस्यैव शंकरस्यैव भगवतः परिपूर्णानंद निर्भरी भूत देहो चलदांतर निर्वार सुंदराकारस्य, ऐसा वे कहते हैं। भगवान शंकर जब परिपूर्ण आनंद में निर्भर होकर के, उससे सराबोर होकर के पूरे देह में उनको छलकता है वह आनंद, तब वो नृत्य करते हैं तो सुन, क्या सुंदर आकार उनका बनता है, ऐसा अभिनवगुप्त कहते हैं। इस सृष्टि में रमे हुए शिव प्रकाश स्वभाव वाले हैं, प्रकाश स्वभाव वाले हैं, प्रकाश विमर्श स्वभाव वाला है। परमार्थ सार में अभिनवगुप्त कहते हैं कि विश्व के रूप में स्फुरित होना, विश्व को प्रकाशित करते हुए स्फुरित होना तथा विश्व का संहार करके स्वयं अकृत्रिम रूप में स्फुरित होना, यह विमर्श है। स्वा, स्वात्मोच्छलता या भीतर का उच्छलन इस सृष्टि प्रक्रिया की पहचान है, स्वातंत्र्य उसका स्वभाव है। इसी को यह जो आत्मोच्छलता है उसको स्पंद भी कहा गया है। यही सृष्टि प्रक्रिया भी है, कला प्र, कला की सर्जना प्रक्रिया भी है। स्पंद के द्वारा संकोच और विकास अर्थात उन्मीलन और निमीलन होता रहता, निमीलन और उन्मीलन होता रहता है। चित्त शक्ति के ही दो रूप होते हैं, आनंद शक्ति और इच्छा शक्ति। शक्ति का अंतर्मुख स्पंद आनंद है, बहिर्मुख स्पंद इच्छा है। अंतर्मुख स्पंद में परमशिव विराजमान है, बहिर्मुख स्पंद में शक्ति विराजमान है। ईश्वर का बाहर उन्मेष सारे संसार में व्यक्त होना प्राण है। प्राण सारे विश्व में व्याप्त है, प्राण ही जीवन है। प्राण हमारे देह में भी ओतप्रोत है, हम उसे देख नहीं पाते। वह स्पंदित होता है तो हम अनुभव करते हैं कि जीवन है। प्राण या स्पंदन कहीं अस्फुट होता है, झलकता भर है, तो कहीं स्फुट या दबा हुआ होता है। इसका स्पंदन या संवेदन होना जीवन है। प्राण के इस प्रयत्न या स्पंद में सौंदर्य है। इस प्राण में ही काल या समय का अधिष्ठान है। यह जो दार्शनिक अवधारणाएँ हैं उनसे सौंदर्य शास्त्रीय भूमिका अभिनवगुप्त के चिंतन में बनती है। कुल मिलाकर के यह सृष्टि शिव की लीला है। शिव अपने स्वातंत्र्य से तथा उच्छलित होते हुए आनंद से अपनी लीला के रूप में इसे रचते हैं। शिव विराजे हुए हैं समस्त विश्व में, इसलिए यह विश्व सुंदर है।
अभिनवगुप्त के पहले शिवदृष्टिकार सुमानंद तथा उत्पलदेव जैसे शैव दार्शनिकों ने कला के विमर्श के लिए ऐसे महाद्वार खोल दिए थे, जो अन्य किसी भारतीय दर्शन ने नहीं खोले। कदाचित संसार में किसी अन्य तत्व चिंतन या धर्म, दर्शन कला विमर्श के लिए ऐसा अवकाश नहीं रचते सौंदर्य के लिए जो शैव दर्शन में रचा गया। परम तत्व के अनुभव को समझाने के लिए कलानुभव को उपमान बनाया गया और कलानुभव को समझाने के लिए शिवानुभव को उपमान बनाया गया। यदि यह संसार शिवमय है तो इस संसार के हर एक अनुभव को शिव का अनुभव बनाया जा सकता है। योगी भी भोजन पान उसी तरह करता है जैसे सामान्य जन, पर सामान्य जन को उसमें दैहिक तुष्टि मिलती है, परम आनंद नहीं। योगी संसार के विषयों में शिव की भावना करता हुआ उनमें भी परम आनंद के अनुभव में रमता है। इतना ही नहीं, योगी या साधक के लिए विषयों के उपभोग और उनके साथ नृत्य, गीत, काव्य आदि को उसके मुक्ति मार्ग में सहायक भी माना गया। विज्ञान भैरव का उदाहरण है, उसको मैं छोड़ देता हूँ। और अभिनवगुप्त ईश्वर प्रतिभिज्ञा विमर्शिनी में विज्ञान भैरव के इस कथन को उद्धृत करते हुए कहते हैं कि वास्तव में योगी संसार के नाटक को अपने भीतर देखता है और उसका साक्षात्कार करता है। यह साक्षात्कार प्रमोद निर्भर आनंद से आप्लावित होता है। इसमें चमत्कार और रस की संपूर्णता आती है। संसार के विषयों के आस्वादन और काव्य के आस्वादन में अंतर यह है कि संसार के विषयों के आस्वादन में विषयों का व्यवधान होता है। विषय जब हट जाएँगे तो अनुभव भी चला जाएगा। चेत चेतना और आस्वाद के बीच में वहाँ सांसारिक विषय रहता है। काव्य के आस्वाद में विषय व्यवधान नहीं रहता, संस्कार का संस्कार वहाँ रहता है। शैव शास्त्रों की आधार भूमि पर जो सौंदर्य शास्त्र निर्मित होता है, वह शक्ति का सौंदर्य शास्त्र है। हम प्रत्यवमर्श अपने होने का विमर्शात्मक बोध उसकी अनिवार्य शर्त है। वेदांत और वैष्णव भक्ति से जुड़ी दार्शनिक परंपराएँ जहाँ अहम को निर्मूल करने पर बल देती हैं, शैवतंत्र व प्रत्यभिज्ञा के दर्शन इस अहम को साधना का मूल स्वीकार करके इसे, इससे आगे बढ़ाते, बढ़ते हैं। अहम ही यहाँ भैरव हो जाता है, अहम प्रत्यवमर्श हो जाता है। उससे कलानुभूति की भी भूमिका बनती है, शिवानुभूति की भूमिका बनती है। शिव इस संसार में समाये हुए हैं, इसलिए इस संसार का हर विषय संविद रूप या चेतना से संबलित है। इस संविद रूपता के कारण संसार के विषय रचनाकार के भीतर प्रकाश, विमर्श और स्पंद का उल्लास रचते हैं। इस उल्लास को वीर्य विक्षोभ वीर्य विक्षोभ भी कहा गया है, जो एक जैविक प्रक्रिया भी है, केमिकल प्रोसेस भी है या साइकोकेमिकल प्रोसेस भी है, पर अध्यात्म में यह परिवसित हो जाती है यहाँ।
अभिनवगुप्त के सौंदर्य शास्त्र में चमत्कार का अधिवा, चमत्कार का अधिकावेश ही वीर्य विक्षोभ है। इस चमत्कार को भोगावेश भी कहा गया है। वीर्य, बल, ओजस, प्राण तथा रमणीयता, ये समीकरण अभिनवगुप्त के दर्शन में बनते हैं। सृष्टि प्रक्रिया में जैसे विमर्श कहा गया, रसास्वाद की प्रक्रिया में उसी को चमत्कार कहा गया है। इस पृष्ठभूमि में अभिनवगुप्त के सौंदर्य दर्शन की मीमांसा हम तीन पक्षों की दृष्टि से करेंगे, कला की संरचना, रचना प्रक्रिया और आस्वाद। कला की संरचना में सौंदर्य है। अभिनवगुप्त के पहले संरचना पक्ष पर बहुत विशद विचार हुआ और वामन ने कहा कि सौंदर्य ही अलंकार है, अलंकार सार है, आत्मा है कविता का। और जैसे फूल की पंखुड़ियाँ उनकी संरचना में सौंदर्य होता है, उसी तरह से कविता, कविता की पंखुड़ियाँ, कविता का बंध बनता है यहाँ पर। और इस दृष्टि से कविता के सौंदर्य का यहाँ जो विचार किया गया है, उसमें भरत मुनि ने जो दस गुण बताए थे, श्लेष प्रसाद, समता, समाधि, माधुर्य, ओजस्पद, सौकुमारी, अर्थव्यक्ति, उदारता और कांति, ये शब्द में भी समाये होते हैं और अर्थ में भी समाये होते हैं। इसलिए वामन ने शब्द गुण और अर्थगुण के रूप में इन दस को बीस बनाते हुए बहुत विस्तार से कविता की बहुत गहरी मीमांसा उन्होंने की। अभिनवगुप्त इसको स्वीकार करते हैं, क्योंकि वो तो भरत मुनि के दस गुणों को भी स्वीकार करते हैं, वो ध्वनिवाद की सीमाओं को तोड़ देते हैं और जो संरचना में सौंदर्य है उसको भी स्वीकार करते हैं और अच्छी तरह से समझाते हैं कि बंध, भणिति, गुम्फ, वक्रोक्ति, ये सब पर्याय हैं। भरत मुनि ने बंध, कविता में एक बंध बनता है, जैसे कि पंखुड़ियां गुथी होती हैं नीचे के वृंत में, उस तरह से कविता में एक बंध बनता है। कविता एक फूल है तो उसमें भी एक पूरी संरचना में सौंदर्य है। उसको देखने वाला उसको सुंदर अनुभव करता है, वो भोक्ता का पक्ष है, लेकिन फूल में सुंदरता नहीं है ऐसा थोड़ी हम कह सकते हैं। कविता के फूल में भी सुंदरता उसी तरह से होगी। ये जो वामन ने बहुत सारे दृष्टांत दिए, चित्र का दृष्टांत दिया, आसु तिसृषु रीतिषु रेखास्विव चित्रम प्रतिष्ठितम का काव्यम। कविता का, कविता रूपी चित्र का जो सौंदर्य है उसकी रेखाओं पे जैसे चित्र अवलंबित होता है, चित्र खड़ा होता है, उसी तरह से रीतियों पर कविता का चित्र खड़ा होता है। ये जो सारे दृष्टांत बंध संरचना को व्याख्या, व्याख्यायित करते हुए दंडी और वामन आदि आचार्य देते हैं, उनको अभिनवगुप्त स्वीकार करते हुए कुंतक और अभिनवगुप्त दोनों संरचनावादी सौंदर्य शास्त्र की शैवशास्त्रीय पीठिका निर्मित करते हैं। ये दोनों दंडी और वामन के संरचनात्मक सौंदर्य को शैव दर्शन की शक्ति और परिस्पंद की अवधारणाओं से जोड़कर उसे अपूर्व विलक्षण समग्र और समग्र बना देते हैं। कुंतक ने कहा कि कविता के महावाक्य में प्रत्येक शब्द अपने आगे पीछे आने वाले हर एक शब्द का गठबंधन प्रत्येक शब्द में होता है। प्रत्येक अर्थ का अपने पूर्ववर्ती और परवर्ती अर्थ से साहित्य होता है। इस तरह कुंतक ने साहित्य की जो नवीन व्याख्या कर डाली, उसमें तीन प्रक्रियाएँ उजागर हुई। शब्द और अर्थ की अन्यून, अनतिरिक्त मनोहारिणी अवस्थिति या दोनों का ऐसी संरचना में अवस्थित होना, जिसमें दोनों में से कोई किंचित भी एक दूसरे से घटकर या बढ़कर न हो, यह एक साथ मनोहर दोनों हो, यह साहित्य है। दूसरा शब्द और अर्थ तथा उनसे बनने वाली काव्य की हर कोटि का परस्पर स्पर्धाधिरोह, एक दूसरे से होड़ बदते हुए कविता को ऊंचाइयों के शिखर पर ले जाना। और तीसरा शब्द और अर्थ का अपने सजातियों से साहित्य, शब्द का अन्य शब्दों से, अर्थ का अन्य अर्थों से ऐसा मेल जो संरचना को अद्वितीय रूप अद्वितीय रूप में गुम्फित कर ले। अभिनवगुप्त कुंतक की बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि यह जो बंध है, यह बंध गुम्फ भणिति और उक्ति और वक्रोक्ति, ये सब पर्याय हैं। और वक्रोक्ति का संबंध वे भरतमुनि के द्वारा प्रतिपादित लक्षण से फिर जोड़ते हैं। लक्षण भरतमुनि ने 36 जो बताए, उसमें कविता की सारी संरचना व्याख्यायित हो जाती है। काव्यबंध 36 लक्षणों से युक्त हुआ करते हैं। तो जिसको वामन गुणों के द्वारा समझा रहे हैं, कविता का जो स्ट्रक्चर या बंध है, वो 36 प्रकार के लक्षणों के द्वारा। भरतमुनि ने सूत्र जो दिया, उसको अभिनवगुप्त व्याख्यायित करते हैं। और कुंतक के बाद अभिनवगुप्त ने इस व्याख्या में चमत्कार यह किया कि वे बंध को स्पंद से जोड़ देते हैं। तो बंध कविता की सारी संरचना है और स्पंद इस संरचना को रचने के लिए कवि के भीतर उठने वाली उमंग है। स्पंद शैव दर्शन का पारिभाषिक शब्द है, सारी सृष्टि में स्पंद है। शिव स्पंद के द्वारा संसार हो जाते हैं। इस तरह स्पंद स्वभाव है, वक्रता उसकी परिणति है। परस्पर स्पर्धादिरोह के द्वारा शब्द और अर्थ अन्योन्य शोभाजनक हो जाते हैं। अलंकार अलंकरण बन जाता है, अलंकरण अलंकार बन जाता है। ये जो परस्पर उपकारी उपकारक भाव संवेत हो जाता है, आभ्यंतर और बाह्य विश्व का, विश्व का विभाजन निरस्त हो जाता है, काव्य निरस्तावयव समुदाय होता है। यह कुंतक भी समझाते हैं और अभिनवगुप्त जो बंध के रूप में व्याख्या करते हैं, वह अभिधेय अभिधान और अभिधा की त्रिपुटी उसमें समन्वित हो जाती है।
अभिनवगुप्त काव्य को कवि के आभ्यंतर विश्व की अभिव्यक्ति मानते हुए भी उस अभिव्यक्ति से होने वाली निर्मितियों को एक बंद या गुम्फ के रूप में समझाते हैं। बंधाव या गुम्फन के कारण संरचना में असाधारणता आती है। इसी को भणिति या वक्रता भी कहा जाता है। अभिव्यक्ति होने पर वह किसी विशिष्ट रूप को धारण करेगी। इसमें सौंदर्य सौंदर्य और अन्विति होगी। इसकी संरचना को समझाने के लिए भरतमुनि तथा अभिनवगुप्त ने वृक्ष और महाप्रासाद, मेंशन जो पैलेशियल बिल्डिंग है, विशाल भवन, उसका दृष्टांत दिया है। भरत मुनि कहते हैं कि जैसे एक बीज से वृक्ष होता है, उस वृक्ष में फूल और फल आते हैं, उसी प्रकार रचना का बीज कवि के भीतर होता है। अभिनवगुप्त इस बीज को संवित कहते हैं। यही संवित वस्तुतः रस है और उसमें सौंदर्य है। तो सैव संवित परमार्थ तो रस है, वह संवित बीजभूत है। उससे फिर सौंदर्य का अंकुर प्रस्फुटित होता है, शाखाएँ आती हैं, पल्लव, पुष्प, फल आते हैं, तो सब में सौंदर्य परिव्याप्त हो जाता है। महाप्रासाद का दृष्टांत भी काव्य की सर्जना प्रक्रिया को समझाने के लिए अभिनवगुप्त और भरत मुनि दोनों देते हैं। यह संरचनागत व्याख्या है और अलंकारों को इस दृष्टि से कविता के, कला के अनिवार्य उपादान, अविभाज्य उपादान मानते हैं। ये जो बाद में मम्मट आदि ने कहा कि वो बाहर बाहरी हैं, गहनों की तरह उतारे जा सकते हैं, ऐसा आनंदवर्धन और अभिनवगुप्त नहीं मानते। अभिनवगुप्त तो कम से कम बिल्कुल ही नहीं मानते हैं। और वो कहते हैं कि चाहे शब्दालंकार हो, चाहे अर्थालंकार हो, ये तो कविता को दिव्य बना देते हैं। भरत मुनि के नाट्यशास्त्र की पहली कारिका की व्याख्या में ही कहते हैं कि पितामह महेश्वर, इसमें मह मह का जो छेकानुप्रास आ गया, वो भरत मुनि ने शास्त्र में भी यह छेकानुप्रास का प्रयोग इसलिए किया है कि देवता प्रसन्न होते हैं। शास्त्र में भी सौंदर्य रहेगा तो देवता प्रसन्न होंगे। ये पूरा शास्त्र ही देवता प्रीत्यर्थ है। कोई भी शास्त्र जो है सौंदर्य रहित नहीं हो सकता इस दर्शन के अंतर्गत। न्याय दर्शन वेदांत में हो सकता है, वो माने न माने इस बात को, पर शैव शास्त्र में तो यह माना जाएगा कि जितना शास्त्र है उसमें भी सौंदर्य ही विधा हुआ है, वो देवता प्रीत्यर्थ ही पूरा शास्त्र है, तो उसमें सौंदर्य होगा क्योंकि देवता तो सौंदर्य से प्रसन्न होते हैं, असुंदर से तो प्रसन्न नहीं होंगे। तो अभिनवगुप्त के लिए कविता का लोक से ऊपर उठकर लोकोत्तर हो जाना अलंकार है। कविता के लोकोत्तरत्व में ही अलम भाव या अलंकार भाव की स्थिति है। रेवा प्रसाद द्विवेदी जी भी अलम भाव कहते हैं और अलम ब्रह्म यह परिभाषा देते हैं। अभिनवगुप्त उसके पहले हजार बारह सौ साल पहले यह कह चुके हैं कि लोकोत्तीर्णेन रूपेण अवस्थानम इत्ययमेव असौ अलंकार भावः। कविता का यही अलंकार भाव है कि वह लोकोत्तर रूप में स्थित हो जाती है, अलंकार से जो संरचना बनती है उसके द्वारा। ये ध्वन्यालोक लोचन में वे कहते हैं। सौंदर्य के वस्तुनिष्ठ रूप को अभिनवगुप्त अस्वीकार नहीं करते। अभिनवगुप्त के लिए बार बार ये जोर देकर के कहा जाता है कि भाववादी व्याख्या पूरी वे करते हैं और प्रत्ययवादी हैं और हृदय निष्ठ सौंदर्य की ही व्याख्या वे करते हैं, रसानुभूति की व्याख्या वे करते हैं। पर ये जो वस्तुनिष्ठ है स्वरूप उसका, उसके विवेचन में वे नाट्य को प्रतिबिंब, आलेख्य, सदृश वस्तु आदि से विलक्षण बताते हुए वस्तु विशेष कहते हैं। इसलिए अभिनवगुप्त की दृष्टि में नाट्य मात्र अनुभव रूप या प्रमातृनिष्ठ ही नहीं है, सौंदर्य नाट्य में रहता है। इसको इस रूप में वे कहते हैं, ये भरत मुनिना यो ग्रथितः सुंदरतम वस्तु समाहरण योजनया गुम्फितः कोप्ययम वस्तु विशेषः। ये जो नाट्य है यह वस्तु विशेष है, जो सुंदरतम वस्तु हरा वस्तु समाहरण योजना से गुम्फित है। ये कितने सुंदर रूप में उन्होंने ये जो पूरा थिएटर रंगमंच पर प्रस्तुत किया जाता है उसमें सौंदर्य की व्याख्या की है। सुंदरतम वस्तु विशेष होने से इसमें प्रीतिमयता रहती है। उसी की जो ऑब्जेक्ट है, जो कला में वस्तु प्रस्तुत की गई है, उसमें रस और उसमें प्रीतिमयता रहती है, उसको भरत मुनि ने नाट्य रस कहा, तो अभिनवगुप्त उसको भी स्वीकार करते हैं। सर्जना व्यापार में सौंदर्य है, या तो कभी प्रतिभा की जितनी परिणतियां हैं वे सुंदर होती हैं। प्रज्ञा नवनवोन्मेषशालिनी प्रतिभा मता तदनुप्राणा जीवत वर्णना निपुण कवि तस्य कर्म स्मृतम काव्यम, ये भट्ट तोत का लक्षण है। उन्हीं के गुरु हैं भट्ट तोत, उनको उद्धृत करते हैं, इस लक्षण को उद्धृत करते हैं। तो ये सौंदर्य की रचनाएं प्रतिभा के द्वारा की जाती हैं, उसकी सर्जना व्यापार की व्याख्या अभिनवगुप्त बहुत बारीकी से करते हैं कि जो आनंदवर्धन ने उदाहरण दिया कि वाल्मीकि ने जब क्रौंच पक्षी को बाण से विद्ध देखा तो कैसे कविता उनके भीतर से फूट पड़ी। तो अभिनवगुप्त कहते हैं कि प्रथम काव्य की रचना में क्रौंच पक्षी के जोड़े से बिछड़ने से जो शोक से जो शोक जन्मा वह स्थायी भाव है, वह किसी व्यक्ति विशेष के लिए राग से निरपेक्ष है। इसलिए श्रृंगार रस के प्रसंग में दो प्रेमियों के विछुड़ना पर होने वाले व्यक्तिगत शोक से वह भिन्न है। विलाप करती क्रौंची विभाव बन जाती है, उसके क्रंदन आदि अनुभाव बन जाते हैं, मुनि के चित्त में इनकी चर्वणा होने लगती है। इनसे हृदय संवाद करते करते हुए वे तन्मयी भवन की स्थिति में चले जाते हैं। विलाप करती क्रौंची का शोक उनके चित्त में समाहित होता जाता है, तब उनकी चित्तवृत्ति विगलित होती जाती है। जैसे जल से भरा भरा घड़ा छलकता है, ऐसे ही उनका चित्त उसकी द्रुतिया पिघलाव के कारण रस से भर जाने से छलकने लगता है। इस छलकने के कारण समुचित शब्दों और अनुरूप छंद में वह ढलता जाता है। इस शोक को मुनि का निजी शोक नहीं कर समझना चाहिए, क्योंकि क्रौंची के दुख से निजी तौर पर वे दुखी नहीं हैं।
वैयक्तिक शोक से आविष्ट मनुष्य काव्य की रचना नहीं करने लग जाता। तो ये जो सार्वजनीन शोक होता है, उससे जब आविष्ट हो जाता है रचनाकार, संसार के सारे दुख, सारे सुख, आनंद, अनुभूतियाँ विराट व्यक्तित्व में उस, उस उसके पिरो दिए जाते हैं, तब रचना की भूमिका बनती है। यही सौंदर्य की रचना की भूमिका बनती है। इसको अभिनवगुप्त के अनुसार विलाप करती क्रौंची किस प्रकार से विभाव बनती है और यह जो संसार के समस्त प्राणियों का दुख कवि का दुख बन जाता है, सृष्टा निर्वैयक्तिक हो जाता है, जिन भावों से आविष्ट होकर वह काव्य रचता है वे भी निर्वैयक्तिक हो जाते हैं। निर्वैयक्तिक निर्वैयक्तिकता में सौंदर्य नहीं, गलत पढ़ दिया है, वैयक्तिकता में सौंदर्य नहीं, निर्वैयक्तिक हो जाने में सौंदर्य है। यह निर्वैयक्तिकता सार्वजनीन भावों से आविष्ट मनोदशा में एक समाधि की स्थिति में घटित होती है। अभिनेता रंगमंच पर जो भूमिका रचता है, इस भूमिका में भी वह समाधि में स्थित होता है। शिव जब तांडव करने को होते हैं, तब वे इसी समाधि से आविष्ट मनोदशा में अवस्थित होते हैं। ये सारे अभिनवगुप्त के उद्धरण हैं, मूल संस्कृत में लिखे हुए हैं, उन्हीं का अपनी टूटी फूटी भाषा में मैं अनुवाद पढ़ रह, कर रहा हूँ, जो मैं कर सका। यह समाहित स्थिति विषय विमुख्य की स्थिति में नहीं पाई जा सकती, इसलिए मुनियों के द्वारा रचना नहीं हो सकती। विषय में तल्लीनता भी होगी, तो सारे विषय हमारी चेतना में एकाकार हो जाएँगे, चेतना उन उनसे समाई हुई होगी, चेतना में वे समाये हुए होंगे। जो वैराग्य है, वेदाभ्यास जड़ कथम न विषय व्यावृत्त कौतूहलो निर्मातुम प्रभवेन प्रभवेन मनोहरमिदम रूपम पुराणो मुनि। कालिदास भी उसी दर्शन की व्याख्या करते हैं कि विषयों से निवृत्ति और वैराग्य में सौंदर्य की रचना नहीं हो सकती। विषय तो हमारी चेतना में समा समा जाते हैं, तब सौंदर्य की रचना होगी। इसलिए शैव दर्शन में यह जो एस्थेटिक्स बनता है, यह वेदांत आदि दर्शनों में नहीं बन सकता, शैव दर्शन में बन जाएगा। इस रचना प्रक्रिया में शैव साधना शैव साधना की प्रक्रिया स्वतः समाविष्ट हो जाती है। शिव सूत्र के बारहवें सूत्र में वसुगुप्त कहते हैं, विस्मयो योग भूमिका। शिव सूत्र विमर्शिनी में क्षेमराज इसकी व्याख्या करते हुए कहते हैं कि संसार में किसी सातिशय वस्तु को देखकर विस्मय होता है, पर योगी तो संसार में शिव की लीला देखते हुए नित्य ही सामान्य अतिशय नवनव चमत्कार चित्खन स्वात्मा वेशवशात विस्मय से स्तब्ध होता रहता है। अर्थात रोजमर्रा के जीवन की तुलना में कुछ असाधारण अनुभव घटित होता है, जिसमें नया नया चमत्कार हो जाता है और चेतना घनीभूत होकर आत्माविष्ट स्थिति में रहती है। इससे उसके समस्त करण चक्र या इंद्रियाँ विकसित होते रहते हैं। यह विस्मय दशा आत्मा के अनवच्छिन्न अटूट आनंद में ढलती जाती है। इसमें बारंबार आश्चर्यायमानता, चकित होते चले जाने की दशा आती रहती है। यही परतत्वैक्य योग की भूमिका बन जाती है। इस विस्मय दशा में आत्मा आत्मा को ही देखता है। स्वात्म द्वारेण तथा पश्चन ऐसा रसा रसानुभूति की व्याख्या में भी अभिनवगुप्त ने कहा है और यह शैव सूत्र की व्याख्या में भी यही व्याख्या बनती है। वस्तुतः योगी की आत्म आनंद निर्भरा संवित स्वयं उसे चकित भी करती चली जाती है कि यह मेरे भीतर क्या हो रहा है। और सृष्टा स्वयं चकित होता है। जब श्लोक फूटने लगते हैं तो शोका शोकार्तस्य शोकर्त शोकार्तस्यास्य शकुने किमिदम व्याहृतम मया, यह मेरे मुँह से क्या निकल गया। शोकार्त शकुनी की जो दशा है उससे एकाकार होने से ऐसा वाल्मीकि स्वयं चकित होकर सोचते रह जाते हैं। तो ये कलाओं की सर्जना भूमि भी भूमि भी इसी प्रकार की होती है। यह अभिनवगुप्त व्याख्या बताते हैं। बहुत सारी बातें जो व्याख्याएँ हैं रसानुभूति की, उनको मैं छोड़ देता हूँ और संक्षेप में काव्य सर्जना प्रक्रिया हो, चाहे संरचना हो, चाहे रसानुभूति हो, तीनों में वही अनुभव पिरोया होता है। रचने की प्रक्रिया इस, जिस तरह से चलती है उसके उलट होकर के फिर वहीं पहुँचता है सहृदय, और उसी प्रक्रिया से संरचनाएँ बनती हैं, इसलिए एक तानता रहती है। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि जो कलानुभूति या सौंदर्यानुभूति है उसमें उसमें भी सृष्टा के भीतर जिसमें जिस प्रकार से विस्मयावेश होता है, जो योग की भूमिका बनता है शैव साधक के भीतर, वही कला सृष्टि में विस्मयावेश होता है। और जो भोक्ता या सहृदय है उसके भीतर भी पर्युत्सुकी भवन और विस्मयावेश होता है। उत्सुकता जागृत इस प्रकार से होती है कि जिस प्रकार से दुष्यंत ने गीत सुना तो अव्यक्त कई प्रकार की स्मृतियों के तार, संस्कारों के तार झंकृत हो उठे और चकित हो गया, बहुत अव्यक्त उत्सुकताओं से भर गया। तो रम्याणि वीक्ष मधुरांश निशम्य शब्दान पर्युत्सुकी भवति यत् सुखितोपि जंतु, या पर्युत्सुकी भवन की दशा आ गई। एक तरह से यूनिवर्सल यर्निंग जिसको विद्यानिवास मिश्र जी ने अंग्रेजी में व्याख्या करते हुए कहा है, एक विश्वजनीन महा औत्सुक्य का महाभाव उसमें अवस्थित होता है, उसमें फिर विस्मयावेश होता है और फिर अपने आप को साक्षात्कार करता है कि यह मैं क्या देख रहा हूँ। ऐसा अभिनवगुप्त की दृष्टि से व्याख्या कुल मिलाकर के रसानुभूति की, सौंदर्यानुभूति को की बनती है। इस संविद विश्रांति के अनुभव में प्रमाता आत्मरूपमती हो जाता है, अपने आप में प्रतिष्ठित हो, हो जाता है, अपनी आत्मा के द्वार से संसार को वह देखता है। आत्मरूपमति स्वात्म द्वारेण द्वारेण विश्वम तथा पश्यन, यह अभिनव भारती में।
अभिनवगुप्त व्याख्या कहते हैं, तब ये जो अनुभूति होती है, ये अनंत हो जाना, एक तरह से सीमित व्यक्ति का निर्वैयक्तिक होकर के अनंत हो जाना। तो निर्वैयक्तिकता की बात तो टी एस इलियट आदि करते हैं, जो थोड़ा बहुत आभास उनको कुछ संस्कृत काव्यशास्त्र का है उसके कारण। पर अभिनवगुप्त जो चेतना की विराट हो जाने की स्थिति की व्याख्या करते हैं और प्रमाता किस प्रकार से अपने सारे सीमित बंधनों को, कंचुकों को छोड़ करके निस्सीम होता है और उसमें जो सौंदर्यानुभूति करता है, वह वास्तविक सौंदर्यानुभूति है, यह हम कह सकते हैं। इस प्रकार से संक्षेप में भारतीय काव्यशास्त्र की परंपरा में अभिनवगुप्त का जो सौंदर्य शास्त्र है, उसकी व्याख्या मैंने अपनी स्वल्पमति से की। यहीं पर आज का यह वक्तव्य समाप्त कर, करते हैं। जैसा आगे कुछ यदि मुझे भासेगा तो फिर कभी चर्चा होगी। बहुत सारी बातें छूट गई हैं और बहुत सारी बातें जो संरचना पक्ष को लेकर के यूरोप के संरचनावादी सौंदर्य शास्त्री कहते हैं, उनको अपने ढंग से किस प्रकार से भारतीय काव्यशास्त्री और सौंदर्य शास्त्री कह चुके हैं, इस पर भी विस्तार से चर्चा हो सकती है। फिर कभी चर्चा करने का अवसर होगा। आपको यदि जो कुछ मैं कहता हूँ अच्छा लगता है तो सुनते रहें, मेरे इस चैनल से जुड़े रहें, इसको सब्सक्राइब करें, मेरे वक्तव्यों को सुन करके अपनी सम्मति से, असहमति से, मेरे दोष से मुझे अवगत कराते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।